दोस्तों हमारे फ़ोन में एक ऐसे सेटिंग होता है जिस सेटिंग का नाम है डेवलपर ऑप्शन, और इसी Developer Option Setting से आपको कुछ सेटिंग ऑन करना है जिसके बाद आपका फ़ोन की बैटरी अगर जल्दी ख़त्म होता है तो आज के बाद नहीं होगा। मैंने कल रात को चार्ज किया था, 100% किया था, अभी भी देख सकते हो 95% चार्ज अवेलेबल है, जो कि मैंने ये सेटिंग करने के बाद मेरा फ़ोन का बैटरी का बैकअप बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो गया। तो बस इस वीडियो को ध्यान से देखो।
दोस्तों ये जो Developer Option Setting है, इसी सेटिंग में आपको वो सेटिंग करना है। उसके बाद जो है आपके फोन की बैटरी अगर एक दिन चार्ज करोगे तो कम से कम 2-3 दिन चलने लगेगा। तो ये कौन सा सेटिंग है, आप आपकी डेवलपर फोन की सेटिंग पे जाके करना है। और इन सारा सेटिंग को जैसे जैसे मैंने बताया आप भी आपके फोन में स्टेप बाय स्टेप देखना है। वीडियो को एक बार की जगह दो बार देखना है, उसके बाद इन सारे सेटिंग को कर लेना है। उसके बाद आपके फोन में बैटरी का प्रॉब्लम कभी नहीं आएगा, बैटरी बैकअप फुल दिखाएगा। तो बस इस वीडियो को ध्यान से देखना शुरू से लेकर लास्ट तक। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपका ही यूट्यूब चैनल appsupdate में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना रश के चलो देखते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड।
तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट करता हूं, जो वीडियो देख रहे हो बस आपको इसी खुशी में वीडियो को लाइक कर देना है, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ये ऑल बेल पे दबा के रख देना है, और उसके नीचे जो कमेंट बॉक्स देख पा रहे हो यहाँ पे एक कमेंट कर देना है battery drain problem फिक्स करके। ओके, उसके बाद दोस्तों अभी आपको करना क्या होगा, ये कमेंट कर देने के बाद अभी आपका जो फोन है फोन के सेटिंग पे जाना होगा, और जो मैंने आपको सेटिंग बताया डेवलपर सेटिंग, डेवलपर ऑप्शन, वो सेटिंग आपके फ़ोन में अवेलेबल नहीं होता है, उसको ऑन करना पड़ता है। तो उसको ऑन करने के लिए आपके फ़ोन में अबाउट फ़ोन मिलेगा या तो अबाउट डिवाइस मिलेगा। तो अगर आपका फ़ोन ओप्पो वीवो फ़ोन है तो अबाउट डिवाइस में क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको इस तरफ से आएगा, अगर आप शाओमी फ़ोन यूज़ करते हो तो इस तरफ से आएगा। उसके बाद एक सेटिंग मिलेगा जिसका नाम होगा ओएस वर्जन। तो अगर आपका फ़ोन में बिल्ड वर्जन आ रहा है, बिल्ड वर्जन पे क्लिक करना होगा, गिनती करके 7 बार। अगर आपका शाओमी फ़ोन है, इस तरह का फ़ोन है तो ओएस वर्जन आएगा। तो इसी वर्जन में आपको गिनती करके 7 बार दबाना है, और उसके बाद ये आएगा you are now a developer, ये आता है तब समझ जाओ कि आपके फ़ोन में डेवलपर का सेटिंग ये ऑन हो चुके हैं। और उसके बाद आपको बैक कर देना होगा। बैक करके आपको फिर से सेटिंग पे आके आपको अभी ढूंढना होगा एडिशनल सेटिंग। एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करोगे तो उसके बाद नीचे आओगे तो डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा। अगर नहीं मिल रहा है तो ऊपर सेटिंग पे जाके सर्च करो, डेवलपर ऑप्शन डायरेक्टली मिल जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ डेवलपर, ये देखो डेवलपर सर्च किया और तुरंत ही यहाँ पे इस तरफ से आ गया डेवलपर ऑप्शन। तो बस आपको इसी डेवलपर ऑप्शन में एक बार जाना होगा, और जाने के बाद सबसे पहला सेटिंग आपको करना होगा। उसके लिए आपको यहाँ पे करना क्या होगा, बिल्कुल नीचे आ जाना होगा, जो कि नेटवर्किंग का देख पा रहे हो। इसी नेटवर्किंग का एक सेटिंग पे आपको यहाँ पे एक सेटिंग ढूंढना होगा, जिस सेटिंग का नाम होगा वाईफाई स्कैन थ्रॉटलिंग। दोस्तों ये कभी-कभी आपके फोन में ऑफ रहेगा, अगर ये ऑफ रहेगा तो आपके फोन में बैटरी जल्दी खत्म होता है।
ठीक है। तो ये इस सेटिंग से होगा क्या, देख सकते हो यहाँ पे लिखा है रिड्यूस battery ड्रेन, मतलब जो आपके फ़ोन में बैटरी जल्दी ख़त्म होता है, बैटरी जल्दी ख़त्म हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है, बैटरी ड्रेन हो जाता है, तो इसको ठीक करेगा, जो कि रिड्यूस करेगा। देख सकते हो reduce battery drain and improves mobile networks. दूसरा है मोबाइल का नेटवर्क इंप्रूव करेगा, ये एक गोली से दो निशाना करेगा। तो ये जो है ये आपको ऑन करना ही रखना है, ठीक है। ये हो गया पहला सेटिंग। दूसरा जो सेटिंग है दोस्तों, दूसरा सेटिंग करने के लिए आपके फ़ोन में इसी Developer Setting पे करना होगा। उसके लिए थोड़ा नीचे आ जाना होगा, नीचे आ जाना होगा। नीचे आ जाने के बाद एक सेटिंग मिलता है जिसका नाम है ग्राफिक्स ड्राइवर प्रेफरेंस, तो आपको वो ढूंढना होगा। ये सेटिंग करने के बाद अभी दूसरा सेटिंग करना है और दूसरा सेटिंग जो है उसका नाम है ग्राफिक्स ड्राइवर प्रेफरेंस। और वो सेटिंग क्या होगा, आप जो वाईफाई स्कैन नेटवर्किंग उसके ऊपर ही मिल जाएगा। जैसे थोड़ा ऊपर आओगे, ऊपर आने के बाद ये सेटिंग मिल जाता है जिसका नाम है ग्राफिक्स ड्राइवर प्रेफरेंस। और ये सेटिंग से आखिर होगा क्या, ध्यान से देखो। जैसे इसको आप ऑन करोगे, ऑन करने के बाद आपके फ़ोन में जितने भी आपके फ़ोन में जो ऐप्स है उन सारे ऐप्स को डिफॉल्ट पे जो काम करता है वो सारा का सारा इसमें आपका बैटरी पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट आता है। जैसे कि बैकग्राउंड वीडियो रिकॉर्डर, बारमोडा, फिर यहाँ पे जितने भी ऐप्स है आपके फ़ोन में सारा का सारा ऐप्स का जो यहाँ पे डिफॉल्ट डिफॉल्ट रेखा रहेगा, जो उसके बाद आपको यहाँ पे ये बैटरी पे जल्दी इफेक्ट होता है। तो ये ग्राफिक्स ड्राइवर जो फ़ोन के ग्राफिक्स होता है, जैसे आपने सुना है कंप्यूटर या लैपटॉप पे ग्राफिक्स होता है तो फ़ोन में भी होता है। तो आपको बस करना क्या होगा, ये जो यूज ग्राफिक्स ड्राइवर प्रेफरेंस है इसको बस आपको ये ऑफ करके रखना होगा। और ये ऑफ करोगे तो आपके फ़ोन की बैटरी जो है उसमें इफेक्ट कम आएगा, बैटरी पे कम जोर आएगा। तो इसीलिए आपको ये बैटरी ड्रेन होने से बचाएगा, ये ऑफ कर देना होगा। ये हो गया दूसरा सेटिंग। उसके बाद तीसरा सेटिंग करना है दोस्तों। तीसरा सेटिंग क्या है, आपके फ़ोन में जो ऑटोमेटिकली Apps update हो जाता है और उसके साथ साथ फ़ोन का सिस्टम अपडेट हो जाता है। कभी कभार ऐसे होता है जो आपके फ़ोन में ऑटोमेटिकली अपडेट होते रहते हैं, उसकी वजह से आपका फ़ोन का बैटरी जल्दी खत्म होता है। तो वो सेटिंग करने के लिए ऊपर आना है, ऊपर आना है। ऊपर आने के बाद देख सकते हो यहाँ पे मिल जाएगा ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट। अगर आपका ये ऑन है तो इसको ऑन नहीं रखना है। अगर इसको ऑन करोगे तो apply updates when device restarts, मतलब जब आप रीस्टार्ट करोगे तो आपका फ़ोन अगर अपडेट आएगा तो ऑटोमेटिकली अपडेट होगा। उसके साथ साथ आपका फ़ोन का बैटरी बहुत ज़्यादा ड्रेन होगा, बैटरी जल्दी ख़त्म होगा। तो ये जो ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट्स है इसको बस बंद कर देना है। अभी मैंने तीसरा सेटिंग बताया, अभी आखिर का जो सेटिंग है पाँच नंबर का सेटिंग, उसको वो सेटिंग बहुत ही ज़रूरी है। अभी जो चौथा सेटिंग है वो मैं बताता हूँ। सेटिंग है वो बहुत ही ज़रूरी सेटिंग है, आप ये सेटिंग मिस मत करना। और आखिरी सेटिंग और भी ज़रूरी है। तो ये चौथा सेटिंग क्या है आखिर, ध्यान से देखो। जैसे कि हम कोई भी ऐप यूज़ करते हैं और इसी ऐप में बैकग्राउंड में जो एक्टिविटी होते रहते हैं, जैसे कि यहाँ पे इस ऐप को यूज़ किया, जैसे व्हाट्सएप को गया, व्हाट्सएप में जाने के बाद व्हाट्सएप से बाहर आ गया, तो इसी में बैकग्राउंड में प्रोसेस हो रहा है। और ये बैकग्राउंड जब प्रोसेस होता है तो यहाँ पे बैटरी पे इफेक्ट आता है, बैटरी ड्रेन होता है। मान के चलो कोई भी ऐप हमने ओपन किया, इंस्टाग्राम ओपन किया, तो जितने भी ऐप हम कभी कभार ओपन करते हैं फिर इस तरफ से एक्टिविटी होते रहते हैं और ये हमारे बैटरी पे जल्दी ख़त्म होता है, battery पे इफेक्ट आता है और battery ड्रेन होता है। तो आपको वो सेटिंग बंद करना है जो battery मतलब ऐप्स जो हम यूज़ करते हैं उसका एक्टिविटी बंद करने के लिए, वो ऐप का जो एक्टिविटी है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा, वो ख़त्म हो जाएगा। तो उसके लिए आपको फिर से इसी सेटिंग पे आना है। आने के बाद थोड़ा नीचे आ जाना है और एक सेटिंग मिलेगा ऐप्स का, जो डेवलपर ऑप्शन ऐप्स का सेटिंग मिल जाएगा। और यहाँ पे सबसे पहला सेटिंग मिलेगा don't keep activities, destroy every activity as soon as the users levels it. देख पा रहे हो, लीव्स इट। जब आप ऐप से बाहर आ जाओगे तो ये ऑटोमेटिकली लीव हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो आपको करना क्या होगा, ये डोंट कीप एक्टिविटीज, इसको बस आपको ऑन करके रखना होगा, ये बहुत ही ज़रूरी है। ये हो गया चौथा सेटिंग। अभी आखिरी जो सेटिंग है वो है बैकग्राउंड प्रोसेस। जो आपको, आपको ये बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट क्या है, जैसे हम कोई भी ऐप ओपन करते हैं, वो ऐप क्या होता है, ऐप ओपन करने के साथ साथ जो हम, जैसे कि ये व्हाट्सएप ओपन किया, अभी एक एनिमेशन आया, ये देखो, ये बैक किया, ये एनिमेशन हो रहा है, इसको बोलते हैं बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। ये बैकग्राउंड में ऐप्स के एक बैकग्राउंड में लिमिट होता है और वो लिमिट कभी कभार आपके फ़ोन में स्टैंडर्ड लिमिट होता है या कभी आपका एटमोस्ट थ्री प्रोसेस होता है, तो जिसकी वजह से आपका फ़ोन का battery जल्दी ख़त्म होता है। तो आपको बस करना क्या होगा, नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे क्लिक करना होगा और ये नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे क्लिक करोगे, कर देने के बाद आपका फ़ोन का battery देखना, एक बार अगर चार्ज करोगे तो कम से कम 42 आवर या 72 आवर तक आराम से चल जाएगा। बस डेवलपर का इतना सेटिंग आप कर लो जितना मैंने बताया।
तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने लाइव टू लाइव दिखाया, इन सारे सेटिंग को आप भी आपके फोन में कर लो। उसके बाद देखो आपके फोन के battery का जो भी इशू है, battery backup नहीं हो रहा था, battery जल्दी खत्म हो जाता था, battery reduce, battery draining problem, सब कुछ ठीक हो जाएगा। बस इस video को इसी तरह से जैसे मैंने कहा वैसे स्टेप बाय स्टेप आप फॉलो कर लो। तो दोस्तों अगर आपको ये video पसंद है, video से थोड़ा भी हेल्पफुल लगा तो video को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके उसके साथ जो बेल है ना वो ऑल बेल पे दबा के जरूर रख देना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगले दिन अगले video में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।